नहीं जीत सकते, इसलिए कुछ नया उपाय करना होगा। और इस तरीके से इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ चौरासी में इस देश में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पहली बार लाई और उसने प्रयोग करवाया इस भारत में। केरला में इसने छोटे छोटे चुनावों में, वहाँ असम में, सिलचर में, पूर्वोत्तर क्षेत्रों में इन लोगों ने छोटे छोटे घपलेबाजी शुरू की। इंदिरा गांधी के दौर से शुरू हुआ। और जब ये इन लोगों ने देखा कि यहाँ का मूल निवासी समाज, यहाँ का S C S T OBC और माइनॉरिटी पूरी तरीके से जागरूक नहीं है, अशिक्षित है, अनपढ़ है, इन लोगों को कुछ पता नहीं चल रहा, ये अचेत पड़े हुए हैं, बेहोशी की मदहोशी की हालत में है, इन लोगों को बेवकूफ बनाना बड़ा आसान है। इसलिए अब कांग्रेस ने बड़े पैमाने पर इस देश में 2003 में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग करके और घोटाला किया। दुनिया का सबसे बड़ा घोटाला लोकतंत्र का घोटाला होता है, जो वोट चोरी करके आपके अधिकार को ही चोरी कर लिया गया। और 2003 में कांग्रेस ने 2004 में जो चुनाव हुआ, कांग्रेस ने उस चुनाव को बड़े बहुमत से जीता। वो किसका परिणाम था? वोट के मशीन के द्वारा वोटों की चोरी हुई थी। साथियों, उसमें मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाया गया, वो बोलता कुछ नहीं था, पर्दे के पीछे से सोनिया गांधी और सारे ब्राह्मण और आरएसएस के लोग काम करते थे। इन लोगों ने हमारे संविधान की धज्जियाँ उड़ाना शुरू कर दी, एक एक अनुच्छेदों को खत्म किया इन लोगों ने, एक एक अधिकार को। हमारे साथियों ने इस चीज को पहले बता दिया कि सेज कानून यहाँ पर लाए लोगों ने, यहाँ पर एफआरडीआई बिल यहाँ पर लाए, बैंकों बैंकों में आपके पैसे जब्त हो जाएँगे अगर बैंक दिवालिया घोषित हो गया तो। इस तरीके के कानून एलपीजी एक्ट कांग्रेस ने लाया उन्नीस सौ बानवे में ही, कांग्रेस ने इसको लागू करवाया और इसी चीज, इस सिलसिला को बीजेपी और ब्राह्मणों की पार्टियों ने बिल्कुल कंटिन्यू किया हुआ है, लगातार जारी है और हमारे संविधान को खत्म करते रहे ये लोग धीरे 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 धीरे। साथियों, 2009 में फिर से कांग्रेस ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग किया और इस बार भी कांग्रेस ने बड़े बहुमत से, बड़े अंतर से जीत हासिल की और फिर से केंद्र की सत्ता में यह बैठ गई। अब की बार जो इसका बीजेपी, जो ब्राह्मणों का दूसरी पार्टी है, ब्राह्मणों की इस देश में पांच पांच पार्टियाँ हैं, अभी हमारे साथी ने उनका नाम बताया। इस देश में ब्राह्मण की दो सबसे बड़ी जो पार्टी है वो है कांग्रेस और दूसरी है भारतीय जनता पार्टी। कांग्रेस आती है सत्ता में तो भारतीय जनता पार्टी जाती है, भारतीय जनता पार्टी जब सत्ता में आती है तो कांग्रेस जाती है।
ये खेल चल रहा है इस देश में। जिस तरीके से कबड्डी खेला जाता है, एक बार ये वाली टीम पढ़ाती है कबड्डी कबड्डी, फिर दूसरी बार वो वाली टीम पढ़ाती है कबड्डी कबड्डी। साथियों, ये दोनों की दोनों पार्टियाँ ब्राह्मणों की ही पार्टियाँ हैं। हारे कोई, जीते कोई, लेकिन जो इनाम होगा वो किसके घर जाएगा?
ब्राह्मण।
ब्राह्मण के घर जाता है। इसी तरीके से चाहे कांग्रेस सत्ता में रहे, चाहे बीजेपी सत्ता में रहे, लेकिन राज किसका चलता है? ब्राह्मण का चलता है। साथियों 2009 में लाल कृष्ण आडवाणी को फिर सत्ता की हड़बड़ी थी, वो भी प्रधानमंत्री बनना चाहता था, लाल कृष्ण आडवाणी भी प्रधानमंत्री बनना चाहता था, अटल बिहारी वाजपेयी भी प्रधानमंत्री बनना चाहता था। इसलिए इन लोगों ने हल्ला मचाना शुरू किया कि कांग्रेस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से चोरी कर रही है। और 2009 में अटल बिहारी वाजपेयी, सुब्रमण्यम स्वामी और जेवीएल नरसिम्हा राव, सुब्रमण्यम स्वामी ही है ना, सुब्रमण्यम स्वामी और जेवीएल नरसिम्हा राव, ये तीनों भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं और आज भी जीवित हैं और सांसद भी और दो तो मंत्री भी हैं।
हाँ हाँ हाँ।
इन लोगों ने कोर्ट में जाकर के चैलेंज किया, हल्ला मचाया कि कांग्रेस वोट का चोरी करके चुनाव जीत रही है और इस इसको रोका जाए। और इन लोगों ने दिल्ली हाई कोर्ट में मुकदमा दायर किया, लेकिन इनके पास में सबूत का अभाव था, इस वजह से दिल्ली हाई कोर्ट ने इनके मुकदमे को खारिज कर दिया। इसके बाद भी वो लोग चुप नहीं बैठे और सबूत को इकट्ठा किया और एक किताब लिखी जिसकी प्रस्तावना को किसने लिखा है? लाल कृष्ण आडवाणी ने ही लिखा हुआ है। और इन तीनों ने मिलकर के वह किताब लिखी। उस किताब का नाम है कि can we trust electronic voting machine democracy at risk. मतलब हिंदी में इसका अर्थ होता है कि लोकतंत्र खतरे में है, क्या हमको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर भरोसा करना चाहिए। और उसमें साथियों इन लोगों ने सबूत दिया और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को जिस देश ने, जर्मनी ने बनाया और जर्मनी के वैज्ञानिकों ने बनाया है, उनका कहना है कि इस मशीन के साथ में तेरह तरीके से चोरी हो सकती है। इस सबूत को जब सुप्रीम कोर्ट में रखा गया, सुप्रीम कोर्ट ने दिया, देखा तो वास्तव में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया और 8 अक्टूबर 2013 को और उसने कहा कि सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से चुनाव कराने से वोट गड़बड़ी होती है, इसलिए इसके साथ में एक दूसरी मशीन लगाई जाए जिसको वीवीपैट कहा जाता है, जिसमें पर्ची निकलेगी। ऐसा आप लोगों ने सुना होगा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ एक और मशीन लगी, लगेगी कि जिसको आप वोट देंगे, बटन दबाएँगे, उस, उस चुनाव चिन्ह का एक पर्ची निकलेगा, उसमें छपेगा और वह पर्ची कट करके बक्से में चली जाएगी।
हाँ हाँ।
जिस तरीके से एटीएम मशीन से आप लोग पैसा निकालते हैं और पर्ची में से सारा विवरण आता है ना कि कितने बजे आपने पैसा निकाला, कितना पैसा निकाला, कितना आपका बैलेंस है, कितना आपका खाता नंबर है, सब कुछ उसमें रहता।
हम्म।
इसी तरीके की एक मशीन है वीवीपैट, इसको लगाने का आदेश दिया सुप्रीम कोर्ट ने निर्वाचन आयोग को, लेकिन निर्वाचन आयोग खुद बिका हुआ था। निर्वाचन आयोग ने उस मशीन को लगाने से इनकार कर दिया और उसने कहा, क्या कहा कि हमारे पास में इतना पैसा नहीं है इस देश में ताकि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ में वीवीपैट लगाया जाए। साथियों, ये चुनाव इस देश के साथ में धोखा हो रहा था। इन लोगों के पास में कुंभ के मेले के लिए साढ़े बारह करोड़ रुपए, साढ़े बारह सौ करोड़ रुपए देने के लिए इनके पास में पैसा है। वहां मानसरोवर में भेजने के लिए इनके पास में करोड़ों अरबों रुपए हैं, लेकिन इस देश में निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए साढ़े तीन हजार करोड़ रुपए इनके पास में नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे लोगों की वोट चोरी करके इनकी सरकार बनानी है।
हम्म।
साथियों, इस पर हमारे संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष वामन मेश्राम साहब ने सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा किया, court of condemn of court, court of condemn किया और चुनाव आयोग के ऊपर आरोप लगाया कि इसने चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट की बातों का उल्लंघन किया है, तब जाकर के उसने ये जवाब लगाया था। साथियों, चुनाव आयोग के ऊपर मुकदमा किया गया हमारे संगठन के द्वारा। इसके बावजूद भी आज सुप्रीम कोर्ट ने आदेश देने के बावजूद भी कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी और चुनाव आयोग मिलकर के इस देश में षड्यंत्र कर रहे हैं। हम लोगों ने पूरे देश में हल्ला मचाया और सबको बताया कि मशीन से चोरी हो रही है। हमारे संगठन ने, भारत मुक्ति मोर्चा ने बताया सारे संगठन को। बहुजन क्रांति मोर्चा आज पूरे देश में ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के खिलाफ आंदोलन कर रहा है। लेकिन इससे राजनीतिक पार्टियां भी संगठित हुई और राजनीतिक पार्टियां, सत्तावन राजनीतिक पार्टियां जाकर के राष्ट्रपति से मिलने का काम किया। इन लोगों ने चुनाव आयोग से मिलने का काम किया कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को हटा करके बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाए, लेकिन इन लोगों ने साथियों साफ मना कर दिया। आप देख रहे हैं कि आप जिस भी पार्टी को चाहते हैं, जिस भी नेता को चाहते हैं, आप उसको वोट दे रहे हैं, लेकिन लगातार वो नेता हार रहा है, वह पार्टी की सीटें शून्य आ रही हैं। शून्य आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं? शून्य हो गए, एक भी सांसद नहीं जीत रहे हैं। तो मूल निवासियों की पार्टियां यहां पर हार रही हैं साथियों। तो इसके लिए क्या करना, हमने पूरे देश में आंदोलन खड़ा किया कि बैलेट पेपर से चुनाव कराओ, लेकिन बैलेट पेपर से ये लोग चुनाव नहीं कराने के लिए तैयार हैं। तो इसके लिए ये लोग 2019 में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से फिर से चुनाव कराएंगे, तो फिर क्या होने वाला है? कौन जीतेगा?
ब्राह्मण।
ब्राह्मण जीतेगा, ब्राह्मण की पार्टी जीतेगी, भारतीय जनता पार्टी जीतेगी या कांग्रेस जीते, दोनों ही ब्राह्मणों की ही पार्टियां हैं। और इन लोगों ने इसके पहले बताया गया कि संविधान को जला करके टेस्ट लिया है इन लोगों ने, संविधान को जला करके टेस्ट लिया है कि देखते हैं कि इस देश की जनता किस तरीके से प्रतिक्रिया देती है, इस देश के लोग संविधान को लेकर के कितने सजग हैं, कितने जागरूक हैं, और यदि हम संविधान को बदलते हैं तो ये लोग कितना दंगा कर सकते हैं और हमारा विरोध कर सकते हैं।
हम्म।
अभी तक के उन लोगों ने ये देखा कि हमारा समाज सो रहा है, पूरा बहुजन समाज सो रहा है। इस देश में दिन दहाड़े भारतीय संविधान को जलाया जाता है, लेकिन हमारा समाज उग्र नहीं होता है, हमारा समाज सड़कों पर नहीं आता है। साथियों, अगर इसी तरीके से हुआ तो 2019 में हम चुनाव फिर हार जाएँगे, ये ब्राह्मणों की सरकार बनेगी और उन लोगों ने 1200 पन्ने का भारत दूसरा संविधान बना करके रखा है, जो कि मनुस्मृति पर आधारित है, वर्ण व्यवस्था पर आधारित है। और उन उन वर्ण व्यवस्था में कहा गया है कि शूद्रो स्त्रियाम शिक्षाम न धयाति, मतलब शूद्रों और स्त्रियों को शिक्षा नहीं देना चाहिए। इस तरीके की व्यवस्थाएँ हैं साथियों। तो क्या आप लोग संविधान को बदल दिया जाए और ब्राह्मणी व्यवस्था फिर से लागू हो जाए, आप लोग गुलाम हो जाए, इसके लिए तैयार हैं?
नहीं तैयार।
नहीं तैयार है तो फिर क्या करेंगे?
आंदोलन करेंगे
आंदोलन करेंगे। बिल्कुल सही कहा साथियों। इसलिए हम लोग पूरे देश में बहुजन क्रांति मोर्चा बना करके, संगठन का संगठन बना करके हम लोग आंदोलन कर रहे हैं और जगह जगह जा करके हम हर गाँव में जाकर के, हर समाज में जाकर के ये जागरूकता अपने मूल निवासी समाज के बीच में जाकर के फैला रहे हैं। साथियों, आंदोलन के लिए आप लोगों को तैयार होना पड़ेगा। अभी 6 अक्टूबर को हम लोगों ने गोरखपुर में बड़े बड़ी रैली की और EVM के खिलाफ हम लोगों ने आंदोलन किया। पूरे देश में आंदोलन चल रहा है। साथियों, एक बात का ध्यान रखना है साथियों कि ये जो आंदोलन चल रहा है, ये आजादी का आंदोलन है, ये किसी राजनीतिक पार्टी को जिताने का आंदोलन नहीं है। हम लोगों को सब कुछ भूल करके उस आदमी का साथ देना चाहिए, उस संगठन का साथ देना चाहिए जो भारतीय संविधान की रक्षा करना चाहता है। और भारतीय संविधान की रक्षा तभी होगी जब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हटेगी। तो ये बताइए कि अगर कोई भी पार्टी हो, कोई भी संगठन हो, मशीन के खिलाफ आंदोलन करेगा तो हमको उसको साथ देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए?
नहीं।
यदि हमारा वोट का अधिकार ही नहीं बचेगा और जो भी पार्टी को हम वोट दे रहे हो और वह पार्टी लड़ाई नहीं कर रही है मशीन के खिलाफ, तो उसका साथ देने से कोई मतलब है क्या?
बिल्कुल नहीं।
कोई मतलब है? अरे भाई, आप वोट देंगे तो क्या वोट उसको जाएगा?
नहीं सही बात है।
नहीं जाएगा। साथियों, वोट नहीं जाएगा, वोट किसी और को चला जाएगा और आप गुलाम हो जाएँगे। इसलिए कोई भी दल आए, कोई भी संगठन आए, हम लोगों को सबसे पहले ये ध्यान में रखना उद्देश्य को कि हमारे भारतीय संविधान को बदला जाने वाला है, भारतीय संविधान को कोई हाथ न लगा पाए। और वो तभी संभव है जब हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को हटवाने के लिए आंदोलन करेंगे और उन सभी लोगों का साथ देंगे जो मशीन के लिए आंदोलन कर रहे हैं, मशीन को हटवाने के लिए। साथियों, एक बात और मैं यहीं पर कहना चाहूँगा कि हम लोग आंदोलन तो कर रहे हैं, लेकिन ये सरकार, ब्राह्मणों की सरकार, इलेक्शन कमीशन जो दलाल हो गई है, ये लगातार कह रहे कि हम मशीन से ही चुनाव कराएँगे। यदि 2019 में मशीन से ही जबरदस्ती इन लोगों ने चुनाव करवाया, तब क्या करेंगे?
फोड़ेंगे उठा के पटक देंगे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन।
क्या करेंगे? अगर मशीन से चुनाव हो गया तो हार जाएँगे। तो दूसरा विकल्प क्या बचता है सरकार नहीं मानेगी? तो हम लोगों ने ये तय किया है हमारे पूरे संगठन ने तय किया कि पूरे देश में इलेक्ट्रॉनिक मशीन को उठा के पटक के फोड़ दिया जाएगा। वही हमारी आज़ादी का अंतिम रास्ता होगा साथियों। तो क्या आप लोग इस बात के लिए सहमत हैं?
हाँ।
क्यों? सहमत हैं कि नहीं है? तो साथियों आप लोग आज़ादी के लिए अपने बच्चों के भविष्य के लिए भारतीय संविधान यदि है लोकतंत्र यदि ज़िंदा है तो आप लोग हैं। लोकतंत्र नहीं है तो फिर ब्राह्मण तंत्र इस देश में स्थापित हो जाएगा और फिर से हम लोगों को पशुओं से भी नीचे समझा जाएगा। इसी बात को हम लोग कहने के लिए आप लोगों के बीच में आए थे। धीरे धीरे लोग, लोगों की संख्या कम हो गई, लेकिन जो लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, वो वास्तव में कांसीराम साहब कहा करते थे, हमको मुट्ठी भर अनाज चाहिए जो अंकुरित हो सके। मतलब उसको खेत में फेंको तो जामे, उग जाए। भूसा भूसा पैरने से कोई काम नहीं होने वाला।
नहीं।
तो मैं समझता हूँ जो अभी तक यहाँ पर बैठे थे, वो वो अनाज है जिनको जिनको खेत में बोया जाए तो फ़सल उगेगी। तो आप लोग इस बात को जाकर के सभी लोगों को बताएँगे, जो लोग यहाँ पर आए थे उनको भी पूरी बात बताएँगे कि वो लोग किस लिए आए थे।